नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल kheti ki jankari में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की फसल में सल्फर डालने के फ़ायदे के बारे में। जो किसान भाई चैनल पर नए आए हैं या वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके पास बने बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें, ताकि खेती बागवानी एवं डेयरी संबंधित जानकारी आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, अगर आपकी फसल 15 से 25 दिन की अंतराल की हो गई है तो आपको अपने धान की फसल में सल्फर का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि सल्फर की कमी से धान की फसल में फंगस लगना, धानों की चमक कम होना एवं टेलरिंग एवं ग्रोथ की समस्या आती है। किसान भाइयों, अगर आप लोग इसका प्रयोग अपनी फसल में करते हैं तो आपके धान की फसल में टेलरिंग, ग्रोथ एवं चमक बढ़ जाएगी और उपज 15 से 20 परसेंट ज़्यादा होगी। किसान भाइयों, बात करेंगे मात्रा के बारे में, तो आप इसका प्रयोग यूरिया के साथ 3 से 4 किलोग्राम एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर किसान भाइयों आप दानेदार सल्फर का प्रयोग करते हैं तो 5 से 6 किलोग्राम एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। तो आशा करते हैं किसान भाइयों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास बने बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि खेती बागवानी एवं डेयरी संबंधित जानकारी आपको चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।